आप सबी को नमस्कार मैं हिमांचु सिंग एक बार फिर से आप सबी का UPS News 24 में स्वागत है आईए नज़र डालते हैं यूपी के जन्पाद उन्नाव की ओर आपको बता दें उत्तर परदेश के सफीपूर विकासखंड के अंतरगत मुस्तफावाद पखरोरा में मुर्गा फार्म दोतीन वर्सों से संचलित है जो की आवादी के अंतर संचलित हो रहा है कोई और नहीं ये कारनमा ग्राम परदान पती खलील अहमत द्वारा किया जा रहा है जिससे ग्रामीडो को कई प्रकार की बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है वहीं परदान की दवंगई के चलते लोग सिकायत करने में भी टर रहे हैं ग्रामीडो ने आरोप लगाया कि कई बार उच्चा दिकारी उसको अबगत कराने के बाद भी ग्रामीडो की परसानी दूर ना हो सकी जिससे ग्रामीड काफी गंबीर बीमारियों को जेल रहे हैं वह यहीं ग्रामबाशी ने यह भी कहा है कि हम लोग शासन से मांग करते हैं कि जल्द से जल्द मुर्गा फ़र्म बंद करवाज़ जैया ya मुर्गा फ़र्म को ग्रामबंचाईस से दूर करवाज़़ जहे ताकि ग्रामबाशी सुरक्षचित जिवन यापण कर सकें और गंबीर महामारी बीमारी से बच सकें ऐसी ही लगातार ख़वरों के लिए बने रहे हैं जन्पत उन्नाव से मुखल गौर के साथ हर ख़वर सबसे पहले कहां रहने वाले हैं क्या समस्या है आपकी समस्या मुख्या परसान करें चोटे बच्चे हैं और अगल अगल गाओं वाले वही परसान है इसके सिकायत नहीं कि आपने इसकी सिकायद किया जन्पतारा एक बंद हो गया था मैंने जो इन्हें जी अब उसने फी चालू करा दिया कि बोला कि जहां जाना हो जाएए हमारा कुछ नहीं होगा जहां जाना हो आप जाएए